नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 18 सितंबर 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। महात्मा गांधी शिमला विजिट। महात्मा गांधी आठ नहीं दस बार आए थे शिमला, इन दो यात्राओं का नहीं था जिक्र। हिमाचल प्रदेश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी आठ बार नहीं दस बार शिमला आए थे। सुक्खू सरकार और प्रशासन ने दो दशक पुरानी गलती को दुरुस्त कर शिमला के रिज मैदान पर लगी पट्टिकाओं को हटाकर नई लगा दी है। राज्य सरकार के निर्देश पर अब नगर निगम शिमला ने यह कदम उठाया है। मंडी मस्जिद मंडी में 45 वर्ग मीटर में थी पुरानी मस्जिद, गिराकर किया 231 वर्ग मीटर पर कब्जा, ऐसे हुआ खुलासा। मंडी शहर के जेल रोड पर पहले मस्जिद 45 वर्ग मीटर में बनी थी, बाद में 231 वर्ग मीटर पर बिना नक्शा पास करवाए अवैध कब्जा कर मस्जिद को दो मंजिला बना दिया। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं। निजी बस ऑपरेटर को एक सौ अठासठ रूटों पर चलानी होंगी बी एस सिक्स बसें। हिमाचल प्रदेश सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के दिशा निर्देशों पर नई बसें B C S B S six होना अनिवार्य किया गया है। हालांकि यदि बस ऑपरेटर के पास पंद्रह साल से पुरानी बस है तो उसे रूटों पर चलाया जा सकता है। प्रदेश सरकार ने इन रूटों पर साठ चालीस की शर्त भी हटा दी है। इस शर्त के तहत ऑपरेटरों को साठ फीसदी ग्रामीण और चालीस फीसदी शहरी क्षेत्र में बसों का संचालन अनिवार्य किया गया था। वार्षिक परीक्षा से पहले बिना मंजूरी संस्थान बदलने पर विद्यार्थियों को नहीं मिलेगी छात्रवृत्ति। हिमाचल प्रदेश में उच्च शिक्षा निदेशालय ने सभी स्कूल, कॉलेजों, प्रिंसिपलों और विश्वविद्यालयों के कुलपतियों को पत्र जारी किया है कि वार्षिक परीक्षा से पहले बिना मंजूरी संस्थान बदलने पर विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी। Himachalnews ट्रेन की तरह अब एचआरटीसी में सीट की तत्काल ऑनलाइन बुकिंग ऐप्स में जुड़ेगा नया फीचर। हिमाचल पथ परिवहन निगम की बसों में सफर करने वाले यात्रियों को नई सौगात मिलेगी। चलती बस में सीट खाली होते ही यात्री तत्काल ऑनलाइन सीट बुक करवा पाएंगे। अब मोबाइल के एक क्लिक पर मनपसंद सीट यात्रियों को मिल पाएगी। रेलवे की तर्ज पर चलती एचआरटीसी बस में किस नंबर की सीट खाली है, यात्रियों को इसकी जानकारी मिलेगी। यह सुविधा एचआरटीसी बस बुकिंग ऐप में जुड़ने वाले नए फीचर से मिलेगी। हिमाचल में 19 से 23 सितंबर तक हल्की बारिश के आसार, कई क्षेत्रों में आज येलो अलर्ट। हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों में मंगलवार को मौसम साफ रहा। शाम के समय राजधानी शिमला में बादल बरसे। हिमाचल के कई क्षेत्रों में बुधवार को बारिश और बादल गरजने का येलो अलर्ट जारी हुआ है। 19 से 23 सितंबर तक हल्की बारिश के आसार जताए गए हैं।
Himachal mid day meal worker CM बोले, मर्ज स्कूलों के मिड डे मील कर्मियों की सेवाएँ नहीं होंगी समाप्त। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मंगलवार को शिक्षा विभाग की बैठक में बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि मर्ज किए गए स्कूलों में तैनात मिड डे मील कर्मियों की सेवाएँ समाप्त नहीं होंगी, उन्हें समीपवर्ती स्कूलों में समायोजित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार विभिन्न पहलों के माध्यम से वर्तमान शिक्षा प्रणाली में क्रांतिकारी बदलाव ला रही है और शिक्षा शिक्षण संस्थानों में गुणवत्ता गुणात्मक शिक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से सरकारी स्कूलों का विलय किया जा रहा है। गणपति विसर्जन के दौरान ब्यास नदी में डूबने, डूबते युवक को बचाते तैराक की मौत, यहाँ पेश आया हादसा। हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर में पुलिस थाना नदौन के तहत मंगलवार को गणपति विसर्जन के दौरान ब्यास नदी में दो युवक डूब गए, जिसमें से एक की मौत हो गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं। शिमला मस्जिद रो पत्थरबाजी करने वालों पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार, सत्तर लोगों की पहचान। राजधानी शिमला के संजौली में स्थित मस्जिद में हुए अवैध निर्माण के खिलाफ हुए प्रदर्शन में पत्थर मारने वालों की पहचान पुलिस ने कर ली है। मौके से जुटाए गए साक्ष्यों के आधार पर लगातार ऐसे लोगों की पहचान हो रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। एसपीयू से बीएड करने का आखिरी मौका, बीस को open round counselling. SPU Mandi से संबद्ध कॉलेजों में बीएड करने का आखिरी मौका है। अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए मौके पर ऑनलाइन पाँच सौ रुपये फीस भरनी होगी। अगर किसी ने एंट्रेंस नहीं दिया है तो उसको जो है पंद्रह सौ रुपये फीस भर के सीट पाने का मौका दिया गया है। लालच में आकर गंवाए इकहत्तर लाख रुपए, छात्रों ने ऐसा फंसाया झांसे में। कांगड़ा के एक सेवानिवृत्त कर्मचारी को छात्रों ने व्हाट्सएप पर मैसेज कर टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर लिया। दो गुनी कमाई लालच देकर छात्रों ने इकहत्तर लाख रुपए की चपत लगा दी। मामला अप्रैल मई माह का है। पीड़ित को उम्मीद थी कि उसके द्वारा लगाए गए पैसे से ज़्यादा वापस आएगा। इसी चक्कर में व्यक्ति ने शिकायत दर्ज नहीं करवाई थी। जब छात्रों ने जो पैसे उन्हें बताए थे उसे देने की एवज में बारह लाख रुपए की और डिमांड की तो व्यक्ति का माथा ठनका, जिस पर व्यक्ति ने साइबर थाना धर्मशाला में ठगी की शिकायत दर्ज करवाई। जम्मू कश्मीर में Mukesh senior observer deputy CM बोले, बनाएँगे कांग्रेस की सरकार। कांग्रेस हाईकमान ने उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री की जम्मू को जो है जम्मू कश्मीर में सीनियर ऑब्जर्वर तैनात किया है। इस संबंध में कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल ने आदेश जारी किए हैं कि यह आदेश तत्काल प्रभाव से लागू कर दिए गए हैं। मुकेश अग्निहोत्री के अलावा पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा सांसद चरणजीत सिंह चन्नी को भी सीनियर ऑब्जर्वर बनाया गया है। शिमला में पड़ोसी ने नाबालिग को बनाया हवस का शिकार। शिमला के एक क्षेत्र में पड़ोस में रहने वाले युवक द्वारा नाबालिग लड़की के कमरे में घुसकर दुराचार करने का मामला सामने आया। पीड़िता के विरोध करने पर युवक ने नाबालिग को जान से मारने की धमकी दी। युवक युवक ने जो है पीड़िता का अश्लील वीडियो भी बनाया। आरोपी बाथरूम की खिड़की से पीड़िता के कमरे में घुसा और उसे अकेला पाकर दुष्कर्म किया।
धान के साथ रागी की फसल भी खरीदेगा विभाग। खाद्य आपूर्ति विभाग द्वारा प्रदेश के किसानों से धान की फसल के साथ रागी की फसल खरीदेगा। धान और रागी की फसल की खरीद करने के लिए बुकिंग के पोर्टल खोल दिया गया है। प्रदेश में किसानों से धान खरीदने के लिए खाद्य आपूर्ति विभाग द्वारा प्रदेश में उन्नीस धान खरीद केंद्र बनाए गए हैं। किसान धान की फसल बेचने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण करवा रहे हैं। खाद्य आपूर्ति विभाग के पोर्टल पर धड़ाधड़ पोर्टल बुक हो रहे हैं। हिमाचल की तरह हरियाणा और जम्मू कश्मीर को भी ठगने की कोशिश में है कांग्रेस, जयराम ठाकुर। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने सुक्खू सरकार के साथ कांग्रेस पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अब हरियाणा और जम्मू कश्मीर के आम विधानसभा चुनावों में लोगों को ठगने के लिए झूठी गारंटियों का सहारा ले रही है। जिस तरह से कांग्रेस के छोटे बड़े सभी नेताओं ने हिमाचल के लोगों से झूठ बोलकर सत्ता हासिल की, उसी तरीके के हथकंडे अब देश के बाकी राज्यों में फिर से अपनाने की कोशिश हो रही है। सिरमौर राजगढ़ में चिट्टे सहित दो गिरफ्तार। पुलिस थाना राजगढ़ की पुलिस टीम ने तीन दशमलव सतासी ग्राम चिट्टे के साथ दो व्यक्तियों को गिरफ्तार किया। पुलिस के अनुसार पुलिस टीम गश्त पर तैनात थी। इसी दौरान नेरिस मुख्य सड़क सोलन राजगढ़ की तरफ से एक मोटरसाइकिल आई, जिस पर दो व्यक्ति सवार थे। पुलिस ने हाथ देकर दोनों को रुकने का इशारा किया। इस दौरान मोटरसाइकिल पर सवार चालक ने अपना नाम राजेश सिंह निवासी गांव जांगण तहसील राजगढ़ और पीछे बैठे व्यक्ति ने अपना नाम विशाल कुमार उर्फ गोलू निवासी नाहन हाल निवासी राजगढ़ बतलाया। तलाशी के दौरान पुलिस ने इनके कब्जे से तीन दशमलव सतासी ग्राम हेरोइन चिट्टा बरामद किया। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।